Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज हम फिर हाजिर हैं आपके सामने लेकर एक नई interesting information आज की हमारी information है पेपर के बारे में जी हाँ, जिसे हम काली मिर्च, गोल मिर्च के नाम से जानते हैं उसके बारे में तो यहाँ देखिए हमारे सामने ये तीन टाइप की मिर्च हैं ये है ग्रीन पेपर, जिसे हरी गोल मिर्च भी कहा जाता है ये है ब्लाक पेपर, जिसे काली मिर्च भी कहा जाता है और ये है वाइट पेपर, जिसे लोग अपसर सफेद गोल मिर्च भी कहते हैं पेपर का वीडियो कंटीन्यू करने से पहले मैं आपको एक इंटरस्टिंग बता दूँ कि ये तीनो ही पेपर एक ही बेल के फ्रूट है और उनको डिफरेंट डिफरेंट समय पर डिफरेंट डिफरेंट तरीके से प्रॉसेस किया जाता है जिसकी वज़े से ये ग्रीन कलर, जब फ्रूट ग्रीन कलर के होते हैं, यदि की तो तोड लिया जाता है, और उनको ड्राइ कर लिया जाता है जिसकी वज़े से इसका नैचरल ग्रीन कलर इसमें रह जाता है और इस सरके ग्रीन पपर का इस्तहमाल push डिफरेंट आपन प्लैक पक्लिंग के तरफ है उसको अक् इसके बारे में कोई introduction की ज़रुत नहीं है यह दुनिया में सबसे ज्यादा बिटने वाली और सबसे ज्यादा प्रचलित सीजनिंग है यह ब्लैक पेपर को भी कच्चे फ्रूट से ही बनाया जाता है यानि कि इस बेल में जो ही फ्रूट होते हैं हरे रंके उसको ही जब तोड़ा जाता है तो उसको होट वाटर में कुक किया जाता है और उसको फिर ड्राइ किया जाता है कई बार संड्राइड किया जाता है कभी क सब्सक्राइब सोजर्ण के दो इन के ही और वाइट पैपनीनेा जातीत, और फिर उसको dry किया जाता है तो इस तरह से हमें ये white pepper मिलती है और white pepper का इस्तमाल normally इंडोनेजिया में और थाइलेंड में सूप में, ड्रेसिंग में, सीजनिंग में होता है और कई बार french cuisine में जहां aesthetic purpose के लिए लोग black pepper नहीं इस्तमाल करना चाहते हैं वहां पे white pepper का इस्तमाल होता है क्यूंकि ये तीनों बेरिया एक ही plant के fruit है बस उनको बस अलग टाइम पे पिक किया जाता है और प्रॉसेस किया जाता है तो normally इनके गुन एक जैसे ही है जैसे black pepper और white pepper दोनों को ही digestive problem के लिए cough के लिए, cold के लिए इस्तमाल में लाया जाता है आपको एक interesting का बता दूँ जो black pepper होती है वो सबसे ज़्यादा तीखी और pungent इसका flavor होता है और white pepper इससे थोड़ी mild होती है और white pepper क्यूंकि ज़्यादा टाइम तक प्रॉसेस की जाती है तो इसकी shelf life कम होती है इसलिए आप देखेंगे दुनिया भर में seasoning के लिए black pepper को ही सबसे ज़्यादा लोग इस्तमाल करते है pepper का botanical name Piper Negrim है और ये मूलता केरला में पाई जाने वाली bale है यानि कि सबसे पहले से केरला में ही पाया गया था और world में सबसे ज़्यादा pepper का production वियतनाम और इंडोनेशिया में होता है और भारत का pepper production में तीसरा नमबर है I hope मेरी ये information आपकी everyday life में useful रहेगी thanks for watching